आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ LuvLap के Sunsine Stroller का रिव्यू करने वाली हूँ। ये Stroller जो है ये मैं अपने बेटे के लिए यूज़ करती हूँ। अब अगर हम बात करते हैं इस LuvLap के Sunsine Stroller की, तो एक Stroller के अंदर जितने भी फीचर्स होते हैं वो सभी इसमें आसानी से अवेलेबल है। एक एक करके इसके सारे फीचर्स को मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाली हूँ और साथ ही साथ में ये चीज़ें मैं कहूँगी, अगर आप आउटडोर के लिए कोई Stroller सर्च कर रहे हैं तो डेफिनेटली गाइज इस Stroller के साथ आप जा सकते हैं, क्योंकि इसमें आपके सबसे बड़ी बात बच्चे के कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, बच्चे के सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए और साथ ही साथ बच्चे के हाइजीन को भी ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर डिटेल में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। अब गाइज हम यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं इसके फीचर्स की बात करें और एक ये चीज़ें कही जाए कि ये किस तरीके से और मार्केट के अंदर अवेलेबल है। तो गाइज ये एट कलर्स में ये LuvLap का Sunsine Stroller अवेलेबल है। सारे कलर अट्रैक्टिव है, जो आपको पसंद आए, इवन आपके बच्चे को भी जो पसंद आए या फिर जिसे जिस Stroller को देख के थोड़ा सा हैप्पी सा हो जाता है तो वो Stroller आप आसानी से बाई कर सकती हैं। बच्चों के अगर वज़न की बात करें तो 15 केजी तक के बेबी के वेट को ये Stroller काफ़ी आसानी से कैरी कर लेता है। अब अगर हम बात करते हैं इसके मल्टीपल फीचर्स की, तो पहले फीचर्स पे आते हैं, वो होता है व्हील यानी कि चक्का। बच्चे के जो ये Stroller हम इस्तेमाल करते हैं इसके अंदर जो चक्का है इसमें दो है, एक है फ्रंट व्हील, रेयर व्हील। इसके अंदर आप ये जो व्हील है फ्रंट वाला, ये 360 डिग्री एंगल पे आसानी से मूव कर लेता है और जो रेयर व्हील है ये स्टैटिक है, ये सीधा पोजीशन में जाएगा और इस व्हील को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि आप अपने हिसाब से इसे लॉक भी कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जहाँ पे हैं अभी मूव कर रहे हैं, मॉल में है या कहीं भी है, वहाँ आपको दो मिनट रुकना है, तो आप इस कह सकते हैं इस व्हील को लॉक कर दीजिए आगे से भी और पीछे से भी। देन गाइज ये Stroller वहीं के वहीं रहेगा जहाँ आप चाहती हैं। अब गाइज यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इसके कनोपी की बात करते हैं, तो इसकी कनोपी इस हिसाब से डिज़ाइन की गई है कि आप चाहे तो इसे पूरा ओपन कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे हाफ ओपन कर सकते हैं, अपने ज़रूरत के हिसाब से इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें देख सकते हैं ये लेयर में इस तरीके से बना हुआ है। इस कनोपी के अंदर एक विंडो भी है, इस विंडो से आप आसानी से अपने बेबी को देख सकते हैं कि जब आप उसे स्ट्रोलिंग कर रहे हैं तब वो क्या कर रहा है या कैसा महसूस कर रहा है। अब अगर हम बात करते हैं इसके बैक साइड की, बैक साइड में देख सकते हैं आप एक बड़ा सा पॉकेट दिया हुआ है।
ये पॉकेट जो है ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप पार्क जाती हैं या फिर मॉल में जाती हैं तो बच्चों की कोई चीज़ें रखने में या आप अपना खुद का मोबाइल भी उसमें रख सकती हैं, जो भी चीज़ें रखना चाहेंगी सेफ्टी से रहेगा। ये इसके सीट की, तो ये जो इसकी सीट है, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि LuvLap बच्चों के हाइजीन को भी मेंटेन करते हैं, तो कई बार बच्चे बैठे रहते हैं इस Stroller पे, तो कई बार कुछ खाते पीते भी रहते हैं, या फिर बच्चों का तो आपको पता ही है कि वो हाइजीन किस हिसाब से कितना उनका ध्यान रखना पड़ता है, इसलिए ये डिटैचेबल है। इस सीट को हम हटाकर आसानी से धो सकते हैं और अपने हिसाब, ये काफ़ी सॉफ्ट है, अपने हिसाब से अगेन इसे एडजस्ट कर सकते हैं कि बच्चा जो है वो पूरी तरीके से नीट एंड क्लीन जगह पे बैठे या फिर जो भी उसकी पोजीशन हो इस Stroller पे। अब गाइज अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं इस Stroller में कितने सारे पोजीशंस हैं, तो गाइज इस Stroller के अंदर तीन फेमस पोजीशंस दिए गए हैं। अगर बात किया जाए तो ये सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि अगर Stroller पे आपका बेबी सो जाता है तो इसके लिए भी एक स्लीपिंग एक पोजीशन दी हुई है। आपका बेबी अगर रिलैक्स कर रहा है उसके लिए भी एक पोजीशन है, और बच्चा बैठा हुआ है सिटिंग वाला वो तो होता ही है। तो इस हिसाब से ये तीन पोजीशन पे है, आप तीनों पोजीशन पे चेंज भी कर सकती हैं। अब अगर हम बात करते हैं इसके, जैसे कि बच्चे बैठ जाते हैं, बच्चे जब दो या ढाई या तीन साल के हो जाते हैं तो उनके जो लेग्स होते हैं थोड़े बड़े हो जाते हैं, इस हिसाब से फुट रेस्ट भी इसमें दिया गया है, बच्चे इस पे अपना पैर रख सकते हैं और ये एडजस्टेबल भी है, आप चाहें तो इसे ऐसे ऊपर भी उठा सकती हैं, डाउन में भी जा सकता है। अब अगर नेक्स्ट इसकी बात करें Stroller की, तो इसके नीचे में गाइज एक बड़ा सा स्टोरेज दिया हुआ है। इस स्टोरेज के अंदर आप बच्चे की टॉय रख सकती हैं या बच्चों से जुड़ी हुई चीज़ें रख सकती हैं या पानी की बॉटल जो आप चाहें वो सेफ्टी तरीके से रख सकती हैं। इसका साइज़ अच्छा खासा बड़ा है गाइज। इस Stroller की मुझे यही चीज़ें अच्छी लगी। मेरा बेबी अभी थ्री इयर्स का है, वो भी इसमें आसानी से बैठ कर मूव कर रहा है, तो इस हिसाब से साइज़ के अकॉर्डिंग भी अच्छी तरीके से LuvLap ने इस चीज़ को बनाया है। बात करते हैं बच्चों की सेफ्टी की, तो फाइव पॉइंट ऑफ हार्नेस जो कि बेस्ट पार्ट लगा मुझे इसमें, इस Stroller के अंदर। ये जो Stroller है वो बच्चों को कंफर्टेबल रख रहा है, साथ ही साथ बच्चों की सेफ्टी का पूरा ध्यान रखे हुए है। एक माँ को क्या चाहिए कि मेरा बच्चा कंफर्टेबल रहे, वो सेफ्टी से रहे और मुझे तभी वो सुकून मिलता है अंदर से। तो वही चीज़ें हैं यहाँ पे, इसी हिसाब से लेकर इसके सेफ्टी फीचर में ये सबसे बड़ी चीज़ और मुझे बेहतर लगी अब तक की। अब अगर हम इसके हैंडल की बात करते हैं तो हैंडल बार इसमें दिया हुआ है। हैंडल बार जो है वो रिवर्सिबल है, यानी कि आप इस हैंडल बार पीछे लगा हुआ है तो भी आप अपने बेबी को स्ट्रोलिंग कर रही है। अगर आप चाहती हैं कि आप, आप और आपके बेबी का फ्रंट टू फ्रंट एक फेस स्माइल, एक कनेक्शन रहे, या कई बार छोटे से छोटे बच्चे भी माँ का अपने अटेंशन चाहते हैं, माँ का चेहरा देखना चाहते हैं, इस केस में आप हैंडल बार को आगे कीजिए और जब भी आप आगे हैंडल बार करेंगे इस हिसाब से ये भी उसी हिसाब से चलेगा, स्मूथ चलता है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। सबसे बड़ी बात इसके स्ट्रोलिंग करने की एक खासियत ये चीज़ लगी, सब कुछ इसमें डिपेंड करता है इस Stroller के चक्के के ऊपर। इसकी जो व्हील दी हुई है ये साइज़ में थोड़ा सा बड़ा है और इसके साइज़ में बड़ा होने के कारण है कि अगर सरफेस अनइवन है तो भी ये स्मूथ चलता है। लेकिन जब हम Stroller यूज़ करना बंद कर लेते हैं, उसे हमें कैरी करके कहीं ले जाना है अपने कार के अंदर, तो इस हिसाब से भी आप इसे फोल्ड कर सकते हैं, अपने कार में रख कर ले जा सकते हैं। ये बहुत कम्पैक्ट यानी छोटा सा साइज़ के अंदर बन जाता है और बहुत कम स्पेस लेता है आपके घर में या फिर आपके गाड़ी के अंदर। घर में भी आप किसी भी कॉर्नर में या जहाँ चाहे वहाँ आप इस Stroller को रख सकते हैं फोल्ड करके। ये भी चीज़ें मुझे इसमें कहीं ना कहीं लगा कि नहीं चलो ठीक है, हर मायनों में ये जो Stroller है ये खरा उतर रहा है। इस LuvLap के Sunsine Stroller की जो डिटेल लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आप चाहें तो इसे अमेज़न से बाई कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे LuvLap डॉट कॉम से बाई कर सकते हैं। और भी कुछ डिटेल जानना चाहती हैं आप मुझसे तो डेफिनेटली गाइज नीचे मुझे आप कमेंट कीजिए। Thanks for watching, bye bye and take care.